sandal car और जादुई परी। Dholampur गांव में भोला अपनी बीवी Shanti के साथ रहता था। उसकी एक बेटी भी थी Jyoti, जो काफी अच्छे परिवार से थी। और एक दिन जब वो लोग बाजार से घर वापस आ रहे थे, तब Jyoti के माता-पिता का accident truck से हो गया और उस accident में Jyoti के पिता की मौत हो जाती है। लेकिन Jyoti की माँ और Jyoti दोनों बच जाते हैं क्योंकि उन्हें सिर्फ चोट आई थी। तभी Jyoti कहती है, माँ पापा तो नहीं रहे, क्या अब वो हमारे पास कभी नहीं आएंगे? हाँ बेटी, अब तेरे पापा नहीं रहे और अब वो कभी नहीं आएंगे वापस। अब माँ पिताजी मेरे लिए खिलौने नहीं लाएंगे। अब कौन मुझे सरप्राइज देगा, कौन देखेगा अब हमें, अब अब कौन मेरी इच्छा को पूरा करेगा? माँ चुप हो जा मेरी बच्ची, मैं हूँ ना तेरे साथ। अब मैं ही तेरी माँ और तेरा बाप, अब मैं ही सब कुछ हूँ, मैं ही सारी इच्छाएं तेरी पूरी करूंगी मेरी बच्ची। माँ आप मुझे कभी पापा की तरह छोड़कर मत जाना। नहीं मेरी बच्ची, मैं तुझे छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी। Jyoti को दिलासा देते हुए उसकी माँ अपने पति का अंतिम संस्कार करती है। और अब धीरे-धीरे वो लोग गरीब होते जा रहे थे। उनकी परिस्थिति काफी खराब हो गई। और एक दिन Jyoti की माँ बोलती है, मेरे घर की हालत अब ठीक नहीं है और अब तो मेरी बेटी भी बड़ी हो रही है, मुझे कुछ काम करना चाहिए, तभी तो मैं अपने घर का खर्चा चला पाऊंगी। और मैंने अपनी बेटी से वादा किया है कि मैं उसको उसके पापा की कभी कमी महसूस नहीं होने दूंगी। अब उसकी माँ धीरे-धीरे काम करने लगती है। दूसरों के घर में काम करते वक्त जो भी खाना मिलता था वो अपनी बेटी के लिए ले आया करती थी और उसको खिला दिया करती। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और एक दिन Jyoti अपनी माँ से बोलती है, माँ मुझे एक सैंडल चाहिए। बेटा तुझे पता है ना अभी हमारी हालत ठीक नहीं है, तो ऐसे जिद नहीं करते। मुझे नहीं पता माँ, मेरी सारी सहेलियों के पास अच्छे कपड़े हैं, सैंडल है और वो कार में भी घूमती है, लेकिन आप तो कुछ भी नहीं देती हो मुझे। जब पापा थे तो वो सब कुछ ला कर देते रहते थे। बस करो Jyoti, समझी, और जाओ यहाँ से। Jyoti रोने लगती है और रोते रोते सो जाती है। शाम को जब Jyoti सोकर उठती है तो अपनी माँ को ढूंढती है, लेकिन उसको उसकी माँ कहीं नहीं मिलती और वो रोते रोते बाहर चली जाती है। माँ, माँ कहाँ हो आप? माँ वापस आ जाओ ना, अब मैं आपसे कुछ नहीं मांगूंगी, आप बस वापस आ जाओ माँ। जब Jyoti थोड़ी दूर जाती है तब उसको उसकी माँ बेहोशी की हालत में मिलती है। अब Jyoti अपनी माँ को उठाती है, माँ उठो माँ, माँ। उसके रोने की आवाज सुनकर उसकी माँ की आंख खुलती है और अपनी बेटी को रोता हुआ देखकर वो बोलती है, क्या हो गया मेरी बच्ची को? माँ मैं अब आपसे कुछ नहीं मांगूंगी, बस आप मुझे छोड़कर मत जाना पापा की तरह, क्योंकि आपके सिवा मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है। <laughs> उसकी ये बातें सुनकर और उसको देखकर Jyoti की माँ भी रोने लगती है और Jyoti को लेकर अपने घर चली जाती है। और अब उसकी माँ को ठीक से खाना ना मिलने की वजह से उसकी माँ बीमार रहने लगती है। ये सब देखकर Jyoti रोते हुए एक नदी के किनारे पहुंच जाती है और बहुत रोती है। जब उसको वहाँ एक परी मिलती है और परी उससे बोलती है, क्या हुआ प्यारी बच्ची, तुम ऐसे क्यों रो रही हो?
मेरे मेरे पापा मुझे छोड़कर चले गए और मेरी मम्मी भी मुझे छोड़कर जा रही है। मेरे पास तो इतने पैसे भी नहीं कि मैं अपनी मम्मी का इलाज करवा सकूं। अच्छा, तो ये दिक्कत है प्यारी बच्ची को। इतना कहकर परी उसको एक जादुई चीज देती है और जब उसके हाथ में वो चमकती हुई चीज आती है तो वो उसे देखकर खुश हो जाती है क्योंकि उसके हाथ में एक सैंडल थी और वो उससे बोलती है, ये सैंडल तो मैंने अपनी मम्मी से मांगी थी पर मम्मी ठीक नहीं है, इसीलिए मैंने उनसे दोबारा नहीं बोला। कोई बात नहीं, अब मैंने तो दे दिया ना तुम्हें। अब खुश है ना प्यारी बच्ची? हाँ, बहुत ज्यादा। अच्छा, मैं तुम्हें एक बात बताती हूँ इस सैंडल के बारे में। ये कोई मामूली सैंडल नहीं है, बल्कि एक जादुई सैंडल है। इससे तुम जो भी मांगोगी ना वो तुम्हें मिल जाएगा। वो कैसे? मांग कर देखूं? हाँ हाँ, क्यों नहीं। मुझे अच्छा सा खाना दे दो। Jyoti के सामने अच्छे अच्छे पकवान आ जाते हैं और वो उनको खाकर अपना पेट भर लेती है। अब वो जादुई सैंडल अपने घर ले जाती है और जादुई सैंडल से बोलती है, हे जादुई सैंडल, मेरी माँ को ठीक कर दो। जादुई सैंडल से अब Jyoti की माँ बिल्कुल ठीक हो जाती है और अब Jyoti अपनी माँ को सब कुछ बताती है, जिसे सुनकर उसकी माँ को उसकी बातों पर विश्वास नहीं होता। Jyoti अपनी माँ से बोलती है, माँ हम इससे कुछ भी मांग सकते हैं। क्या तू सच बोल रही है Jyoti? हाँ माँ, मैं सच बोल रही हूँ, इसी ने तो तुम्हें ठीक किया है। ये एक जादुई सैंडल है माँ। अब उसकी माँ उस जादुई सैंडल से बोलती है, हे जादुई सैंडल, मेरे घर की हालत ठीक कर दो, मुझे अच्छा सा घर दे दो ताकि हम उसमें रह सकें। तभी उनको एक अच्छा सा और सुंदर सा घर मिल जाता है और अब उनको कोई कमी नहीं रहती। एक दिन Jyoti बोलती है, माँ आपको कार में बैठने का बहुत शौक था ना, और मुझे भी था, तो अब हम इससे अपने लिए कार मांगेंगे और उस कार से उन सब गरीबों की मदद करेंगे जो हम जैसे बेबस हैं। हाँ मेरी बच्ची, बिल्कुल। हे जादुई सैंडल, मुझे एक कार दे दो ताकि मैं उन सब की मदद कर सकूं जो हम लोगों की तरह अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। अब उसको वो जादुई सैंडल एक कार देती है और अब वो उस कार में घूमती है और सबकी मदद करने लगती है और इस तरह अब उन्हें किसी भी चीज की कोई कमी नहीं होती। वो लोग गरीबों की मदद करते हैं, इसीलिए अब Jyoti अपनी माँ के साथ खुशी-खुशी रहने लगती है।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर अपना जवाब बताएं और ऐसे ही मजेदार कहानियों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ दोस्तों, हमारी अच्छी अच्छी कहानियों को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी ऐसी कहानियों को एंजॉय करने का मौका मिल सके।